जब भी swiss cheese को देखा होगा तो ये अक्सर देखा होगा कि इसमें कई सारे गड्ढे नजर आते हैं। कभी ये सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? इसे जानने के लिए चीज़ कैसे तैयार होता है पहले हमें इसे समझना पड़ेगा। चीज़ जो होती है वो दूध से बनती है। इसमें कितने पोषक तत्व, फ्लेवर और रंग कैसा होगा, ये सब कुछ डिपेंड करता है दूध किसका है। यानी कि गाय, बकरी और भेड़ के दूध से बनने वाली चीज़ तो हमेशा कॉमन ही है, लेकिन चीज़ को तैयार करने के लिए दूध में कुछ खास तरह का बैक्टीरिया डाला जाता है। ये बैक्टीरिया दूध में एक केमिकल रिएक्शन शुरू कर देता है, जिसके बाद ये दो हिस्सों में बंट जाता है, दही और पानी में। यही से चीज़ बनने की शुरुआत होती है। इसे एक गोल बर्तन में तैयार किया जाता है। जैसे जैसे चीज़ तैयार होती है, इसमें बैक्टीरिया का असर साफ दिखने लगता है। इसमें गड्ढे पड़ने की शुरुआत हो जाती है। जैसी चीज़ पुरानी होती है, इसमें मौजूद बैक्टीरिया लैक्टिक एसिड को ख़त्म करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस को रिलीज़ करती है। चीज़ ठोस होती है और जैसे जैसे चीज़ पुरानी होती जाती है, बैक्टीरिया के लैक्टिक एसिड खाने और कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज़ करने के कारण इसके अंदर बबल जैसे स्ट्रक्चर बनने लगते हैं। जैसे जैसे चीज़ पुरानी होती है, बबल की संख्या बढ़ती जाती है। यही वजह है कि जब चीज़ काटते हैं तो इसके अंदर काफ़ी सारे हमें छोटे छोटे बबल्स के जैसे स्ट्रक्चर नज़र आते हैं और इन गड्ढों को आइस कहा जाता है। इन गोल संरचना को कंट्रोल करने के लिए ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है कि इसे कितने पुराने होने तक हमें इस्तेमाल करना होगा। इसीलिए अगली बार चीज़ खाए तो ध्यान रखें कि ये कितनी पुरानी है। swiss cheese में ज़्यादा आइस का मतलब है ये उतनी ही ज़्यादा पुरानी है। कहा जाता है कि अधिकतम 18 साल तक चीज़ खराब नहीं होता है।